हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज हम लेकर के आ चुके हैं कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों के लिए विषय हिंदी अर्धवार्षिक परीक्षा के प्रश्न। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में सभी प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं। तो फिर चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी बच्चों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज इस वीडियो में सभी प्रश्न आपको मिलेंगे और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा इनके आंसर के लिए। नेक्स्ट वीडियो में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो परीक्षा में तीन घंटे का समय आपको मिलने वाला है और निर्देश यहाँ पे नीचे जो दिए गए हैं इनको ध्यान से रीड कर लीजिए। तो सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है, सही विकल्प चुन करके लिखिए। तो सही विकल्प चुन करके आपको यहाँ पे लिखना है। सबसे पहला प्रश्न देखिए, रसात्मक वाक्य काव्य परिभाषा किसकी है? तो यहाँ पे आपको इस प्रश्न में बताना है कि रस, देखिए रसात्मक वाक्य काव्य परिभाषा किसकी है। यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, इनके आंसर नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। इसके बाद दूसरा प्रश्न है आत्मकथ्य, देखिए आत्मकथ्य के कवि हैं, तो यहाँ पे इसमें आपको बताना है कि आत्मकथ्य के कवि कौन है। इसके बाद तीसरा प्रश्न है एकांकी में कितने अंक होते हैं, तो एकांकी में कितने अंक होते हैं वो आपको यहाँ पे बताना है, ऑप्शन दिए गए हैं। इसके बाद चौथा प्रश्न है स्त्री शिक्षा के बारे में महावीर प्रसाद द्विवेदी का मत, तो यहाँ पे स्त्री शिक्षा के बारे में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का क्या मत था वो आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न देखिए, तुलसीदास जी की रचना कौन सी है, तो यहाँ पे इस प्रश्न में आपको बताना है कि तुलसीदास की कौन सी रचना है। इसके बाद छठवां प्रश्न है, इस प्रश्न में आपको बताना है कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म तत्व क्या कहलाते हैं। ये आपका छठवां प्रश्न हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ से दूसरा प्रश्न शुरू हो गया। अभी तक जो अपन ने प्रश्न देखे, ये प्रश्न पहले के अंदर छह प्रश्न थे। अब अपन देखने वाले हैं दूसरा प्रश्न। यहाँ से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, means fill in the blanks शुरू हो चुके हैं। सबसे पहला प्रश्न है पंचवटी खालिस्तान समास का उदाहरण है, तो यहाँ पे इस प्रश्न में आपको बताना है कि पंचवटी खालिस्तान समास का उदाहरण है, कौन से समास का उदाहरण है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न है आभा फागुन की खालिस्तान है। इसके बाद तीसरा प्रश्न है कामायनी एक खालिस्तान है। चौथा प्रश्न मन्नू भंडारी के पिता रसोई को खालिस्तान कहते थे। इसके बाद पांचवा प्रश्न छायावाद के कवि खालिस्तान है, तो छायावाद के कवि कौन है वो आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद तीसरा प्रश्न बच्चों यहाँ से शुरू हो गया है। दूसरा प्रश्न जो अपन ने देखा, इस प्रश्न के अंदर टोटल पांच क्वेश्चन थे। इसके बाद तीसरा प्रश्न यहाँ से शुरू हो जाता है, सही जोड़ी मिलाइए, मैचिंग आ चुकी है। सबसे पहले सिंगार रस, दूसरे नंबर पे है बाल गोविंद भगत, तीसरे नंबर पे है क्रिया एवं सहायक क्रिया। चौथे नंबर पर है दिल्ली में सब कुछ था परंतु। इसके बाद पाँचवें नंबर पर है छाया मत छूना। तो इनके जो आंसर है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएँगे बहुत जल्द, हमारे इसी चैनल पर अपलोड किए जाएँगे। तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिन बच्चों ने सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। इसके बाद एक शब्द या फिर एक वाक्य में उत्तर दीजिए। चौथा प्रश्न यहाँ से शुरू हो जाता है। इस प्रश्न में देखिए सबसे पहला प्रश्न है, एक शब्द की एक से अधिक बार आवृत्ति होने पर कौन सा अलंकार होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, हिंदू वेदों को किसकी रचना मानते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखिए, मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, मैं कौन सा वाच्य है। यहाँ पे जो सेंटेंस जो आपको दिया गया है, ये लाइन जो यहाँ पे दी गई है, इसमें बताना है कि कौन सा वाच्य है। इसके बाद चौथा प्रश्न है यहाँ पे हाथ मल्ला का क्या अर्थ है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे चांदनी रात के बाद क्या आती है। इसके बाद छठवां प्रश्न है, कड़वी ककड़ी सा क्या लगता है। तो यहाँ पे सभी प्रश्न हो चुके हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे। इसके बाद पांचवा प्रश्न यहाँ से शुरू हो गया है, महाकाव्य किसे कहते हैं, दो महाकाव्यों के नाम लिखिए। तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि महाकाव्य किसे कहते हैं और दो महाकाव्यों के नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। तो बच्चों यहाँ पे आपका पांचवा प्रश्न हो गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, छठवां प्रश्न है और आगे के जो प्रश्न हैं इनको देखने से पहले सभी बच्चे पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। आप सभी स्टूडेंट्स रेगुलर कमेंट कर रहे थे कि सर पीडीएफ किस तरीके से हम डाउनलोड कर सकते हैं, तो पूरा पीडीएफ आप इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। मैं लाइव आपको यहाँ पे प्रोसेस बता देता हूँ। तो पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल में जाना है, यहाँ पे आने के बाद माई स्टडी जानकारी आपको लिखना है। इस तरीके से लिखने के बाद सर्च कर देना माई स्टडी जानकारी, जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका फर्स्ट पेज ओपन कर लेना, लिंक पर क्लिक करके इस तरीके से ऑफिशियल होम पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए class nine, tenth, eleven, twelfth, यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। तो class tenth half yearly paper, इसके सामने क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले टेबल बनी हुई आपको दिख जाएगी। टेबल के ऊपर टेलीग्राम बटन है, इस पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। और नीचे देखिए यहाँ पे टेबल के अंदर आपको लिंक मिल जाएगी class 10th अर्धवार्षिक पेपर वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे देखिए क्लिक here वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना। तो class 10th यानी कि कक्षा 10वीं हिंदी अर्धवार्षिक पेपर 2021 वाला जो ऑप्शन है ये आपके सामने आ जाएगा। नीचे जाना और यहाँ पे देखिए येलो कलर से डाउनलोड बटन बना हुआ आपको दिख जाएगा, class tenth Hindi half yearly paper PDF, click here to download. तो यहाँ पे इस पे क्लिक करके आप इजीली पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स इसके बाद देखिए यहाँ पे छठवां प्रश्न, गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है ये आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद सातवां प्रश्न, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग क्यों कहते हैं।
इसके बाद देखिए आठवां प्रश्न आ गया है, गिरिजा कुमार माथुर अथवा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला में से किसी एक की दो रचनाओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पे दो कवि के नाम दिए गए हैं, इन दोनों कवि में से किसी एक कवि की दो रचना के नाम लिख देना। इसके बाद नौवां प्रश्न है, नाक मान सम्मान और प्रतिष्ठा का, देखिए यहाँ पर घोतक यह बात पर पूरी व्यंग्य रचना में किस तरह उभर कर आती है। इसके बाद दसवां प्रश्न आ गया, परीक्षा की तैयारी की जानकारी देते हुए अपने पिताजी को पत्र लिखिए। तो परीक्षा की तैयारी, अभी आपकी परीक्षा भी चल रही है, तो परीक्षा की तैयारी की जानकारी देते हुए अपने पिताजी को पत्र लिखना है, तो ये तो आप बहुत अच्छे से लिख पाएंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ग्यारहवां प्रश्न आ गया है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर संक्षिप्त किंतु सारगर्भित निबंध लिखिए। तो यहाँ पे संक्षिप्त में निबंध लिखना है, तीन टॉपिक दिए गए हैं, जीवन में खेलों का महत्व, वृक्षारोपण और विज्ञान वरदान या अभिशाप। तो ये तीन टॉपिक में से किसी एक का निबंध याद कर लेना या फिर तीनों को तैयार कर लीजिए। तो इसी तरीके से ये पूरा पीडीएफ है, सभी स्टूडेंट्स पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। जी हाँ स्टूडेंट्स, माय स्टडी जानकारी पर पूरा पीडीएफ अवेलेबल है, सभी स्टूडेंट्स जाइए माय स्टडी जानकारी वेबसाइट से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पे वीडियो को समाप्त करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रेगुलर अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए इस चैनल पर वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं।